राष्ट्रोन्नति के पथ पर नित्य प्रेरणा। एक दिन, एक पृष्ठ, एक विचार। श्री गुरुजी समग्र बारह खंडों का संक्षिप्त रूप। भारतीय विचार साधना पुणे द्वारा प्रकाशित किया गया है। मैं डॉक्टर श्रीमती स्वाति सदानंद गोडबोले इन विचारों के एक पृष्ठ को प्रतिदिन वाचन के माध्यम से आप तक पहुँचाने का प्रयास कर रही हूँ। यह प्रकाशित विचार हमें प्रतिदिन प्रेरणा देते रहेंगे। आज दिनांक 7 नवंबर का विचार, प्रकृति का उपयोग मानव कल्याण हेतु। इतिहास बताता है कि मानव जीवन में परिवर्तन होता रहता है। दृश्य और अदृश्य कारणों, संपर्कों व संबंधों के कारण उसका विकास होता है। समझ व व्यवहार बदलता रहता है। भौतिक विज्ञान के विकास के साथ सृष्टि के रहस्य क्रमशः अनावृत होते जा रहे हैं, जिसके कारण मनुष्य का प्राकृतिक शक्तियों पर नियंत्रण एवं सजीव सृष्टि पर प्रभुत्व बढ़ा है। गत सौ वर्षों में प्रकृति से रहस्यों के ज्ञान में अद्भुत प्रगति हुई है। इस प्रगति के कारण वर्तमान युग को जिसमें हम जी रहे हैं, आणविक युग कहा जाता है। अत्यंत प्रभावशाली इन शक्तियों पर नियंत्रण के परिणाम स्वरूप कई नई एवं विकट समस्याएँ उत्पन्न हुई है, क्योंकि ऊर्जा अपने उपयोग के अनुरूप समान रूप से अच्छी बुरी अथवा लाभ हानिकारक होती है। इसके कारण पृथ्वी स्वर्गमयी बन सकती है, वही उसके विखंडित होने का खतरा भी उतना ही उत्पन्न हुआ है, अर्थात वह अभिशाप देने अथवा वरदान प्रदान करने दोनों में ही समान रूप से सक्षम है। इसका उपयोग सब प्रकार की प्रसन्नता, रोग मुक्ति एवं मानव की वर्तमान परिकल्पना से भी उच्च जीवन सुविधाएँ प्राप्त करने में किया जा सकता है, परंतु यह निर्दयी विनाश का यंत्र भी बन सकती है, क्योंकि मनुष्य ने ही इन विकराल शक्तियों को खोजा है, इन्हें उपयोग में लाने हेतु मार्ग आविष्कृत किए हैं। अतः उसी पर इसकी मानवीय अथवा पिशाची वृत्ति निर्भर करती है। मानव को दैवी अथवा आसुरी गुणों से सुसज्जित करने के अनुरूप ही यह विश्व स्वर्ग अथवा नरक बनेगा। लेकिन आज का मनुष्य शेष सृष्टि, यहाँ तक कि अपने ही वर्ग के बांधवों के साथ जो व्यवहार हो रहा है, उसके सा, उसके साथ उसके क्या परिणाम होंगे? व्यक्ति जिस तरह पहाड़ों को समतल करने का प्रयास कर रहा है, जंगल काटता जा रहा है, यहाँ तक कि धरती माता को संपदा विहीन बना रहा है, प्राकृतिक स्रोतों के जल प्रवाहों को प्रतिबंधित करते हुए उन्हें अपनी पसंद एवं निर्मिति के अनुरूप प्रवाहित होने के लिए बाध्य कर रहा है, वह सब सृष्टि के प्रति उसके अत्यल्प सम्मान को बतलाने वाला है। अति आत्मतुष्टि व स्वकेंद्रित दर्प से युक्त होकर वह अति विशाल प्रकल्पों को हाथ में ले रहा है। मानो वह त्रिकालदर्शी एवं सर्वशक्तिमान हो अथवा प्रकृति की उत्पत्ति व लय में सक्षम द्वितीय विधाता बन गया है। वह अपनी हठधर्मिता के कारण विशाल उद्यमों के प्रभावों को देखने को तैयार नहीं है। प्रकृति जब तक प्रतिक्रिया व्यक्त नहीं करती, तब तक उसके साथ खिलवाड़ करना सरल है। किंतु जब वह पलटकर वार करेगी और अनिवार्य रूप से करेगी ही, तब मनुष्य को कौन बचाएगा? किंतु वह तो बिना विचार किए शीघ्रता से प्रकृति की स्वाभाविक दिशा को ही बदलना चाहता है। देखने आलोक स्वर्गिक विकल कवि का गान होगा, भावना जब साधना होगी तभी कल्याण होगा। देखने आलोक स्वर्गिक विकल कवि का गान होगा, भावना जब साधना होगी तभी कल्याण होगा, तभी कल्याण होगा। भारत माता की जय। वंदे मातरम।
अरे।